Hello everyone and welcome to Mechanical Classes by Swati दीकिए दोस्तो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं वेपर कॉंप्रेशन साइकल के बारे में पिछले वाले वीडियो में भी मैंने आपके साथ पहले भी डिसकस किये थे वेपर कॉंप्रेशन साइकल का डिसकस किये थे मैंने लेकिन उदर बस वही cycle के बारे में ही मैंने आपके साथ discuss की थी लेकिन उसका COP, उसका TS diagram केसे निकालते हैं, उसका pH diagram केसे निकालते हैं, वो सब मैंने आपके साथ discuss नहीं की थी, लेकिन इसी वीडियो में मैं आपके साथ discuss करने वाली हूँ, कि TS diagram केसे draw करते हैं, वेपर compression cycle का, pH एच डाइग्राम कैसे ड्रॉ करते हैं, प्रेशर एंथाल्पी डाइग्राम कैसे ड्रॉ करते हैं, आपका वेपर कॉम्प्रेशन साइकल का, और फिर हम लोग डिसकस करेंगे कि इस साइकल का COP भी कैसे निकालेंगे, ओके तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिए दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपोर्टन्ट है, और यह जो COP कैसे कालकुलेट करते हैं, COP का फॉर्मूला के बेसिस पर बहुत सरे नियूमरिकल्स पूछे जाते हैं, सिमिस्टर एक्जाम में भी पूछे जाते हैं, और फिर एंटरांस एक्जाम में भी पूछे जाते हैं, तो वीडियो को प्लीज आप एंड तक जरूर देखिए दोस्तो, वीडियो को स्किप मत कीजिए, और आपको वीडियो अच्छी लगी, तो लाइक जरूर कर दीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊंगी, मेकानिकल इंजिनियर वीडियो आप तक पहुन सकें, तो वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो, देखिए पहला मैं आपको डिसकस करूंगी, अभी थोड़ा ब्रिफली मैं आपको बता दे रहे हूं कि वेपर कंप्रेशन साइकल, वेपर कंप्रेशन साइकल देखिए, वो यूज होता है, आपका cold storage में यूज होता है, रेफ्रिजरेटर में यूज होता है, और फिर आपका AC जो वार्क करता है, इसी साइकल पर ही वार्क करता है, तो यह जो साइकल के चार मेन कॉंपोनेंट्स है, कि कॉंप्रेसर है, कॉंप्रेसर है, एक्स्पांस अन्भाल्ब है, और इवापोरेटर है तो refrigerant क्या करता है कि evaporator से compressor में जाता है जब compressor में जाता है दोस्तों तो क्या होता है compressor क्या करता है refrigerant को compress कर देता है तो उसका pressure बढ़ता है और उसका temperature भी बढ़ता है तो vapor refrigerant जो enter किया था compressor में बाहर निकलने के time वही vapor refrigerant ही रहेगा लेकिन उसका pressure बढ़ेगा और उसका temperature भी बढ़ जाएगा फिर क्या करता है vapor represent condenser में enter करता है condenser क्या है वो एक heat exchanger है तो condenser में जब जाएगा तो वो heat exchange कर देगा atmospheric air के साथ और फिर उसका phase transformation हो जाएगा phase transformation हो जाएगा मतलब vapor जो है वो liquid में convert हो जा रहा है heat को reject कर रहा है vapor को liquid में convert हो जा रहा है लेकिन ये जो सब vapor में जो liquid में convert हो रहा है वो आट constant pressure में हो रहा है constant pressure और constant temperature में हो रहा है फिर क्या हो रहा है कि ये जो liquid refrigerant है ये फिर expansion भाल में जाएगा expansion भाल में जाएगा तो फिर उसका क्या होगा उसका temperature घड़ जाएगा और उसका pressure भी reduce हो जाएगा लेकिन जब at the point number 4 that is expansion valve से just जब बाहर निकलेगा तो फिर वो जो refrigerant होगा न ये जो refrigerant उसमें कुछ amount of liquid refrigerant रहेगा और कुछ amount of vapor refrigerant रहेगा मतलब ये पूरा liquid नहीं है कि पूरा vapor नहीं है थोड़ा liquid है और थोड़ा vapor है फिर ये क्या करेगा इभापोरेटर में जाएगा इभापोरेटर में क्या करेंगे heat को reject sorry heat को absorb किया जाता है heat कहां से absorb करेगा from the food products it will absorb the heat तो heat को absorb करेगा heat को जब खीचेगा तो फिर उसका जो phase धिरे-धिरे transformation होगा that is पूरा जो liquid प्लस vapor था वो धिरे-धिरे करके पूरा vapor में convert हो जाएगा phase transformation तो हो रहा है लेकिन at constant temperature and at constant pressure फिर compressor में जाएगा तो धिरे-धिरे ये जो cycle है वो continuously चलती रहेगी और हमें cooling मिलती है तो ये है जो brief description of the vapor compression cycle का तो अब मैं discuss करूंगी टी-एस डाइग्राम चलिए discuss करते हैं इसका टी-एस डाइग्राम ओके देखिए थोड़ा और अच्छे से मैं आपके साथ डिसकस कर रही हूं ओके देखिए फिर से इतना तो आपको मैं मोटा-मोटी करके समझ में आ गया होगा कि टी-एस डाइग्राम देखिए ये vapor dome है ओके ये होता है आपका pressure lines राइट ये होता है आपका pressure lines तो अब पहले देखिए अब क्या हो रहा है कि रेफ्रीजरांड जो है compressor में पहले जा रहा है पहले वह क्या था आजून करते है कि वह जो रेफ्रीजरांड थाना वह पूरा dry stage में था ड्राइब है wputer stage में ओके तो इसका मतलब constant entropy process okay constant entropy process तो मैं अभी ऐसे ड्रा कर सकती हूं इसको यह हो गया आपका point number two right अब next क्या हो रहा है कि वो condenser में जा रहा है okay condenser में जाएगा तो फिर क्या होगा condenser में वो heat को reject कर रहा है और उसका phase transformation भी हो रहा है that is from vapor to liquid it is converting from vapor to liquid state okay constant pressure तो फिर हम अभी कैसे ड्रा कर सकते हैं मतलब पूरा वो liquid में convert हो रहा है तो यह मैं point three दे रहे हूं क्योंकि जो भी refrigerant अगर इस वाले point में वो पहुंच गया यह वाले line में तो वो 100% liquid है गया तो यह अभी condenser में जब जा रहा है तो 100% वो liquid है तो यह वाले point में अभी कर सकते हूं कि यह 100% liquid में है फिर कहां जाएगा यह refrigerant जा रहा है फिर expansion भाल में जा रहा है जब expansion भाल में जा रहा है जब expansion भाल में जाएगा तो उसका temperature क्या होगा reduce होगा pressure भी reduce हो रहा है temperature भी reduce हो रहा है और जो outlet होगा उसमें refrigerant कुछ amount of liquid रहेगा कुछ amount of vapor रहेगा एकई तो इसका मतले वो पूरा रेफ्रीजरन नहीं हो पूरा लिकुड में नहीं है और पूरा वेपर में नहीं है तो मैं कैसे ड्रॉब कर सकती हूँ अबी इसे ड्रॉब कर सकती हूँ number 4 I can give क्योंकि 4 जो है वो point है वो ना पूरा liquid है ना पूरा vapor है तो बीच में वो रहेगा dome के बीच में रहेगा फिर अभी क्या जा रहा है वो evaporator में जा रहा है वो evaporator में जब जाएगा तो फिर क्या होगा वो heat को absorb करता है और उसका phase transformation होता है मतलब जो liquid plus vapor था वो धिरे धिरे करके पूरा vapor में convert हो जाएगा और vapor का point हमारा का है यह होता है हमारा saturated vapor line तो मैं लिख सकती हूं अभी 4 से 1 like this but that is taking place at constant pressure तो मैं लिख सकती हूं अभी 4 to 1 में ऐसे आरो दे सकती हूं तो यह जो process है ना यह होता है आपका TS diagram सायद आपको समझ में आगे ही होगी अगर फिर वे कुछ doubts है तो मुझे comment section करके जरूर बताना आप लोगों क्याकि मैं आपकी doubts को clear कर सकूं तो अब discuss करते हैं उसका pH diagram pH diagram भी बहुत ही easy है यह ऐसे होता है आपका pH diagram pH lines रहेगा और यह वाली जो line है यह वाली आपका saturated liquid line है और यह वाली आपकी saturated vapor line है और जहां दोनों meet कर रहे है वो हो रहा है आपका critical point तो अब यहाँ पर वही vapor compression cycle का ही process में आपको दिखाऊंगी similarly यहाँ पर भी आपका superrated zone है यह आपका superrated zone और यह आपका subcooled zone C, Z में लिख दे रहे हूँ ताकि subcooled zone है तो पहले क्या हो रहा है कि refrigerant जो था वह vapor में था 100% vapor में था और फिर वो कहां जा रहा है अभी compressor में जाएगा compressor में जाएगा तो वो क्या होता है कि reversible adiabatic process है reversible adiabatic process है तो entropy constant है देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए यह जो sorry यहाँ पर मैंने लिखे नहीं आपको pH chart तो यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर कैसे है कि entropy जो है ऐसे lines आपको मिलेगी entropy lines जो है वो ऐसे मिलेगी आपको entropy lines जो है ऐसे मिलेगी तो point number 1 में दे रही हूँ इसको point 2 okay point number 2 right तो अब क्या हो रहा है next कि अब हो रहा है कि वो condenser में जाएगा right condenser में जाएगा तो क्या होगा condenser में जाता है तो heat reject करता है और with at constant pressure at constant pressure तो मैं अभी एक constant pressure line ड्रा कर सकती हूँ यहां से okay और phase भी transformation हो रहा है और वो 100% liquid भी हो जा रहा है तो यह जो line है हमारा saturated liquid line है तो इसको मैं यहां पर point number 3 दे सकती हूँ okay next अभी फिर क्या हो रहा है कि expansion भाल में जा रहा है expansion भाल में जब जा रहा है तो उसका enthalpy जो है वो constant है enthalpy constant है expansion भाल में जब जाता है तो temperature और pressure दोनों reduce होते हैं और enthalpy जो है वो constant रहती है तो मैं अभी कैसे draw कर सकती हूँ ऐसे draw कर सकती हूँ क्योंकि यह जो है हमारा constant enthalpy है तो अब फिर next क्या हो रहा है कि वो evaporator में जा रहा है जब evaporator में जाएगा तो उसका phase transformation होगा मतलब पूरा जो liquid plus vapor था वो धिरिद्रे करके पूरा vapor में convert हो जाएगा तो फिर मैं ऐसे line draw कर सकती हूँ ओके अट constant pressure क्योंकि इवापरोटर में भी प्रेशर फेश तो ट्रांस्परमेशन हो रहा है लेकिन pressure जो है वो constant रह रही है तो यह होता है आपका pH diagram और T-S diagram आपको समझ में आ रही होगी यही सब चीजे मैंने यहां पर आपको discuss किये थे की हूँ आपके साथ कि कैसे pH diagram में कैसे plot किया जाता है और pH diagram में कैसे plot किया जाता है आप देख सकते हैं कि वान टू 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 जो है वो compressor process है फिर condensation हो रहा है 3-4 expansion valve जिसमें enthalpy जो है वो constant रह रही है लेकिन pressure reduction हो रहा है और 4 से वान क्या है इवापरेटर में जा रहा है रहा है फ्रिजरांट तो वहाँ पर भी phase transformation हो रहा है लेकिन add constant pressure और एक चीज में बता दू कि यह जो lower pressure हम लोग यह lower वाला lines lower pressure lines को हम लोग क्या बोलते है उसको हमेशा evaporator pressure होता है और यह जो higher वाला है उसको हम लोग condenser pressure बोलते है उसको लिया जाता है हमेशा condenser pressure okay TH diagram में भी वह ही है तो आपको सायद इसमें समझ में आ गई होगी अगर फिर भी कुछ doubts हो मुझे comment section करके जरूर बताना दोस्तों now देखिए अब हम कुछ और discuss करेंगे अभी यह TH diagram हो गया अभी यह pH diagram हो गया तो अब हम क्या discuss करेंगे उसका derivation discuss करेंगे okay उसका derivation मतलब यह जो vapor compression cycle है ना उसका COP उसका coefficient of performance उसका coefficient of performance हम लोग कैसे निकालेंगे okay यह सभाव हम discuss करेंगे okay तो वीडियो तक दोस्तों जरूर बने रहिए okay देखिए हमें पता है कि steady flow energy equation अगर आप लोग thermodynamics पढ़े हो तो आपको steady flow energy equation आपको पता होगा okay steady flow energy equation क्या है कि H1 plus V1 square by 2 plus GZ1 plus Q is equal to H2 plus V2 square by 2 plus GZ2 plus WCV WCV is the control volume work okay H is the enthalpy B is the velocity okay GZ1 G acceleration due to gravity okay Z1 HZ is the distance तो यह सब होए हमारा steady flow energy equation okay तो हम लोग क्या assume करते हैं कि assuming that steady flow assuming steady flow हम लोग 4 processes में अभी steady flow energy equation को use करने वाले हैं okay तो हम लोग क्या assume करते हैं कि यह जो चारो processes मतलब evaporation process, compression process, condensation process, condenser में जो process हो रहा है और expansion भाल में भी जो processes हो रहे हैं यह जो चारो processes है उसमें क्या हो रहा है कि हम लोग assume करते हैं कि यह जो flow है वो steady flow है और neglect भी क्या कर रहे हैं हम लोग neglect क्या कर रहे हैं potential energy को neglect कर रहे हैं और kinetic energy को भी neglect कर रहे हैं क्योंकि यहां पर तो चारो processes में potential energy भी अप नहीं कर पा रहा है और kinetic energy भी कोई काम का रहे हैं तो इसको क्या कर रहे हैं हम लोग यह जो दो terms हैं ना इसको हम लोग neglect कर रहे हैं तो इसको मैं 0 कर दूँ, ओके, इसको भी मैं 0, ओके, ये जो टर्म्स न, इसको मैं neglect कर रही हूँ, तो हमारा equation क्या बन जाता है, कि H1 plus Q is equal to H2 plus WCB, WCB, ओके, ये हमारा equation बन जाता है, तो अब हम क्या discuss करते है, कि compression, पहले discuss करते है, कि compression process में क्या होता है, ओके, compression process में, अब हमारा compression process में क्या होता है, तो देखे, 1 to 2 processes में हम लोग discuss कर रहे है, 1 to 2 process, ओके, में हम लोग apply करेंगे अभी, देखे, 1 to 2 process में हम लोग क्या लिख सकते हैं, अभी, H1 plus Q is equal to H2 plus WCB, लिख सकते हैं, ओके, and all the units are in kilojoule per kg, ओके, सब जो भी units है, वो kilojoule per kg में है देखे, compression process में हमारा heat transfer नहीं हो रहा है, क्या हमारा compression process में heat transfer हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, यह जो cube को, उसको zero कर देंगे, ओके, अभी हमारा equation क्या है, हमारा, H1 plus Q is equal to H2 plus WCB, ओके, तो हमारा compression process में कोई भी heat जो है, वो absorb नहीं हो रहा है, कि reject नहीं हो रहा है, तो इस वाले part को में क्या करूंगी, अभी, zero कर दूंगी, ओके, तो बचता क्या है हमारा, कि WCB is equal to WCB is equal to H1 minus H2 हो रहा है, हमें मुझे मिल रहा है WCB is equal to H1 minus H2, लेकिन यहाँ पर एक चीज आपको में बता दूंगी, यहाँ पर जो है, हम लोग कुछ power supply कर रहा है system को, system को कुछ, मतलब रेप्रिजेटर में जो compressor use किया गया है, उसमें हम लोग कुछ power दे रहे है, उसके बज़े से compressor चल रहा है, electricity supply क कर रहे है, ओके, so work done here will be negative, ओके, work is done on the system, work यहाँ पर system on the system हो रहा है, हम लोग कुछ power supply कर रहे है, तब ही जाके यह वेपर compression system चल रहा है, compressor में कुछ power, compressor में चलने के लिए उसको power चाहिए, इसके बज़े से क्या होता है, कि यहाँ पर जो है, डबलो जो है, वो negative आएगा, ओ work done is done on the system, so work done is negative here, so I can write WCB is equal to, अगर में minus, दोनो साइड में multiply कर लू, तो W is equal to कितना आएगा, मेरा, H2 minus H1 आएगा, 1 minute, H2 minus H1, okay, H2 minus H1 आएगा, यही चीज में ने लिखे है यहाँ पर, WCB is equal to H2 minus H1, okay, I hope आपको यह derivation समझ में आगी होगी, और एक चीज में बता दू, कोई-कोई fuse हो रहा होगा, यह steady flow energy equation अचानक से कहा है, यह thermodynamics में है, अगर आप नहीं पड़े, तो study flow energy equation के बारे में अभी मैं discuss करूँगी, तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, तो मैंने बस आपको, बस यह equation से ही मैं शुरू की हूँ, पूरा details में अगर आपको जाना है, तो मुझे comment section में बोलिए, कि इसके बारे में एक वीडियो बनाए, तो मैं आपको लिए बना करते हो कि, अभी कि h2 plus q is equal to h3 plus wcv, ओके ऐसे लिख सकते हैं आप, तो आप क्या कर सकते हैं, कि condenser process में देखिए, कि hit जो है, वो reject कर रहा है, hit को reject कर रहा है, तो इसका मतलब q जो है, वो consider किया जाएगा, negative, ठीक है, और work done तो कुछ हो नहीं रहा है, तो work done को मैं consider कर सकते हूँ, 0 करके, तो h2 minus q is equal to h3 I can write, right, so q is equal to I can write h2 minus h3, ठीक, बराबर q is equal to h2 minus h3, okay, the same thing which I have written here, right, तो यह है आपका condenser process, okay, same way steady flow energy equation को मैं apply कर रहे हूँ, और निकाल रहे हूँ, okay, next अभी देखेंगे throttling process में, throttling process में, देखे, 3 से 4 आपका throttling process हो रहा है, right, 3 से 4 आपका throttling process हो रहा है, तो equation में क्या डालूंगी अभी, h3 plus q is equal to h4 plus wcb, जैसे 1 से 2 process हो रहा था, तो हम लोग लिक रहे हैं, h1 plus q is equal to h4 plus wcb, वैसे throttling process में 3 to 4 process हो रहा है, तो आपका equation क्या बन जाएगा, कि h3 plus q is equal to h4 plus wcb हो रहा है, okay, यहाँ पर क्या हो रहा है, कि work done कुछ नहीं हो रहा है, और heat transfer भी नहीं हो रहा है, तो हमें क्या मिल रहा है, कि h3 जो है, वो h4 के साथ बराबर है, बस आपको explain करने के लिए, मैं यहाँ पर दूसरी बाल लिख रहे हूँ, ता कि आपको थोड़ा और थोड़ा अच्छे से clarity से समझ में आ जाए, ओके, देखिए, यह जो evaporation process है ना, यह evaporation process अभी next देखेंगे, evaporation process जो है, वो 4 से 1 तक हो रहा है, तो I can write h4 plus q is equal to h1 plus wcb, ओके, दिख सकते हैं, राइट, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, heat को absorb किया जा रहा है, तो q तो होगा हमारा positive हो जाएगा, और warp room तो कुछ हो ही नहीं रहा है, warp room तो कुछ नहीं हो रहा है, तो मैं यहाँ पर 0 consider कर सकती हूँ, ओके, तो q is equal to h1 minus h4, ओके, राइट, तो अब हम 4 processes को complete already कर चुके है, steady flow energy equation को 4 processes, compressor में, condenser में, expansion valve में, 3 to 4, और फिर 4 to 1 evaporation process, चारो processes में, अब हमने successfully steady flow energy equation को apply करके, कुछ values हमें, कुछ चीजे हमें मिल गई है, अब हम क्या करेंगे, COP इसका निकालेंगे, तो COP का formula दोस्तो क्या है, COP is equal to heat absorbed divided by work done, heat कितना absorb किया है, तो COP हमारा क्या हुआ, क्या लिख सकते हैं, COP लिख सकते हैं, Q, absorb हुआ है, तो हुआ है हमारा, तो Q is equal to h1 minus h4, h1 minus h4, pen is not working, okay, h1 minus h4, one minute, h1 just a minute, okay, there is some problem, okay, let me do something, okay, okay, see, now I can write, COP is equal to h1 minus h4, okay, divided by work done, okay, तो work done कहां से कहां तक है, 1 से 2 processes में work done हो रहा है, तो हमें कितना मिला है, h2 minus h1 मिला है, तो अब मैं लिख सकती हूँ, h2 minus h1 करके, लिख सकती हूँ, okay, तो यह रहा हमारा COP, that is h1 minus h4 divided by h2 minus h1, okay, तो I hope आपको यह COP calculation, vapor compression cycle, और फिर diagrams, TH diagram, PH diagram, यह सब आपको समझ में आ गई होगी इस वीडियो में, अगर कुछ doubts हो, मुझे comment section करके जरूर बताना आप, okay, so thank you for watching my video and please subscribe my channel for more videos, thank you,